एलो वेलकम बैक स्वागत है आप सभी का एक बाद फिर से गोर्डन बेज की इस खास वीडियो में तो अगर आप भी कोई भी कारोबार खुलने के बारे में सोच रो तो यहाँ पर आपके लिए एक बहुत भी अच्छा बिजनेस आइडिया हम लेकर आए जी यहाँ एक दिसंबर से देश बर के सबी नेशनल हाईवे की टोल प्लाजा पर फास्टेग अधनिवारे हो जाएगा वही सरकार की इस फैसले से टोल प्लाजा पर लंबी बीड से बचा जा सकता है सरकार का मानना है कि टोल प्लाजा पर बीड कम होने और बिना डोक टोक से गाड़ी निकलने से प्रोडूसन के स्थर में भी कमी देखने को मिलेगी वहीं आपको बता दे कि फास्टेक सिर्फ आपको टोल प्लाजा की बीड से ही मुक्ती नहीं दिलेगा बलकि कमाई का एक मौका भी देखा आपको बता दे कि मुधी सरकार आपको फास्टेक का बिजनेस करने का मौका दे रही है और वो भी सिर्फ पच्चास जार रुपे इन्वेस्टमेंट करके आप ये बिजनेस सुरू कर सकते हो लेकिन इससे पहले हम आपको बता दे कि Fast Tech टोल प्लाजा पर पेमिंट करने वाला एक इलोक्टोनिक टोल कलेक्शन की तकनिक है और फिलाल ये सिब नेशनल हाइवे पर ही लागू किया गया है आने वाले समय में स्टेट हाइवे पर भी इसे लागू किया जा सकता है वही Fast Tech Radio Frequency Identification के प्रिंसिपल पर काम करता है Fast Tech को गाड़ियों की विंडो स्क्रिम पर लगाया जाता है वही टोल प्लाजा के सेंसर इसे रिडर कर लेते हैं और टोल का पेमिंट हो जाता है एक गाड़ी पर लगा Fast Tech अगले 5 साल के लिए वेद होता है और उसमें रिचाज करवाना होता है अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि Fast Tech के बिजनेस को कौन सुरू करता है तो आपको बता दे कि कोई भारती नागरिक आवेदन कर सकता है हाला कि मार्केट में काम करने का अनुबब भी जरूरी है आपको बता दे कि RTO एजन को खास वरियता दी जाती है और इसके अलावा कार्ड डेलर, कार्ड डेकोरर, ट्रांसपोर्टर, P.U.C. सेंटर वाले फ्यूलिंग स्टेशन वारे इंसौरेंस एजन्ट भी इसे आवेदन कर सकते है पर अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि भाईया आवेदन कैसे करना है आवेदन करने के लिए ज़रूरी जानकारे के साथ एक फॉर्म बढ़ना होगा फॉर्म के साथ ये आवेदन फिस्ट भी जमा करवाने होगी पर इसके बाद N.I.C.T. में P.O.S. यानि की पॉइंट आप सेल एजन्ट के रूप में सफल रेजिस्ट्रेशन के बाद एजन्ट को N.I.C.T. से मिले फास्टेग को वहान और स्रेनी के आदा पर गराकों को बेचने होगे है न तो ये था बिजनेस फास्टेग का तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो नीचे देगर लाइक की बटन को दबा दीजिए तो मिलते हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जहिंद